दोस्तों, मेरे चैनल पर आपका स्वागत है। आज मैं आपकी जिस मेडिसिन के बारे में बात करने वाली हूँ वो मेडिसिन है पोडोवार्ट है, जो मस्से के लिए दवा होती है। मस्से का कई कलर में मस्से शरीर पे हो जाते हैं, वो लाल, भूरे, काले किसी भी रंग के हो सकते हैं और वो शरीर में या तो वो बहुत ही फैले वाले फैले हुए स्थिति में हो सकते हैं या फिर गोल लड्डू बने हुए हो सकते हैं। तो मस्से का कोई भी प्रकार हो, मेडिसिन ये लगाने के लिए पोडोवार्ट आती है जो आपको डायरेक्ट मस्से पे लगाना होता है और ये किसी भी उम्र में किसी को भी शरीर के किसी भी हिस्से में हो सकती है। तो चलिए मैं आपको इसके बारे में थोड़ा डिटेल नॉलेज देती हूँ। ये मेडिसिन आपको ऑनलाइन भी कहीं पर भी अवेलेबल हो जाएगी। मैंने इसे वन एम जी से ख़रीदा है और इसकी जो mrp है वो वन एट्टी फोर रुपीज है। इसको 10ml का पैक है और इसका जो कंपोजिशन है, जैसा कि आप देख रहे हैं, काफ़ी मतलब नेचुरल चीज़ें हैं जो बहुत ज़्यादा इसको डायरेक्ट उस पोर्शन पे लगाना होता है जहां वार्ट यानी मस्से होते हैं और उस जगह पर ये लगाते लगाते उस पोर्शन को गला देता है और वो गलने के बाद वहाँ से अपने आप सूख करके गिर जाते हैं। लेकिन ये जो मेडिसिन है ये बहुत लॉन्ग टर्म में इफ़ेक्ट करती है। ऐसा नहीं है कि आपने एक दो बार लगाया और आपके जो मस्से हैं वो सूख करके गिर जाएंगे। हो सकता है एक से दो महीने का टाइम लग सकता है कि आप इसको लगाएं और लगाने के बाद उस पर्टिकुलर पोर्शन पे, क्योंकि ये जो मेडिसिन है बहुत ही छोटी बॉटल है, 10ml की है, लेकिन है बहुत ही इफेक्टिव है। इसे आप लगा करके आप जब आप देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि ये थोड़ा लगाने के बाद ईचिंग सी होती है, क्योंकि एक तरह से ये अल्कोहलिक थोड़ा एसिडिक होती है, क्योंकि जिस पोर्शन पे आप लगा रहे हैं उसे वो इसे बर्न करता है, गलाता है। इसी वजह से इस मेडिसिन के साथ आपको कोई ना कोई एंटीसेप्टिक क्रीम की आवश्यकता होती है, ताकि जब आप इसे लगाएं और ये मेडिसिन सूख जाए तो आप उस पर कोई भी, यहाँ तक कि आप बोरोलिन भी लगा सकते हैं जिससे वो इन्फेक्टेड ना हो। तो चलिए मैं आपको दिखा देती हूँ कि आप इसे लगाएंगे कैसे। कि आप देख रहे हैं ये एक बहुत ही छोटे से नेल पॉलिश टाइप के ब्रश होते हैं। इसमें आप थोड़ा सा लिक्विड है और आप इसको पर्टिकुलर उस पोर्शन पे जहां पे आपको मस्से हैं वहां पे बस ऐसे टच करा देना है। टच कराने के बाद लगभग 10 मिनट तक आप उसे सूखने दीजिए। सूखने के बाद उसे नॉर्मल कोई भी बोरोलिन, बोरोप्लस टाइप की क्रीम लगा दीजिए जिससे वो इन्फेक्टेड ना हो और जो गलने के बाद पेन होता है वो पेन आपको महसूस ना हो। तो ये मेडिसिन आप इस्तेमाल कर सकते हैं जिन्हें भी मस्से की समस्या है और शरीर के किसी भी हिस्से में मस्से की समस्या है। लेकिन मैं आपको यही राय दूंगी कि जहां जैसे शरीर के ऐसे कुछ अंग होते हैं जो बहुत ही ज़्यादा सेंसेबल होते हैं, जहां इस लिक्विड का इस्तेमाल आप ना करें तो बेहतर होगा, क्योंकि मस्सों के लिए शरीर के वो किसी भी अंग में हो सकते हैं, लेकिन आप ऐसे अंगों में इस्तेमाल ना करें जहां आपको सेंसिटिविटी ज़्यादा होती हो या फिर गलने के बाद आपको तकलीफ बढ़ सकती है। तो आप इसके लिए किसी और इलाज का सहारा लीजिए। शरीर के बाकी जहां पे थोड़े जिसके सरफेस थोड़े हार्ड हो, गर्दन पे हो, पीठ पर हो, सीने पर हो, कमर पे हो, या फिर आपके अंडर आर्म्स के नीचे हो, वहाँ पर भी आप इसे लगा सकते हैं। तो आप इसको लगाने के बाद आप 10 मिनट के लिए छोड़ दीजिए, जब ये सूख जाए उसके बाद आप नॉर्मल कोई भी क्रीम लगा लीजिए। उसके बाद वन से टू मंथ में आपके जो मस्से हैं वो गल जाएंगे और जो बड़े मस्से होंगे वो झड़ जाएंगे और वहाँ पे आपको एक नॉर्मल एक बर्निंग टाइप की थोड़ी सी घाव से हो सकते हैं। उसके बाद आप कोई भी क्रीम लगाएंगे जिससे वो आपका ठीक होगा। और यदि आपकी बॉडी में कोई विटामिन की समस्या है तो मैं आपको यही सजेस्ट करूंगी कि इस मेडिसिन के साथ आप कोई मल्टीविटामिन या विटामिन सी की दवा लें, जिससे आपकी बॉडी की जो रिपेयरिंग है या स्किन से रिलेटेड जो रिपेयरिंग है वो फास्ट हो सके। तो पोडोवार्ट इस मामले में काफ़ी अच्छी मेडिसिन है। बस यह है कि वन टू टू मंथ इस्तेमाल करने के बाद इसका इफेक्ट आपको दिखना शुरू होगा। यदि मेरी जानकारी अच्छी लगी दोस्तों तो please like and subscribe my channel. मैं आपके लिए हमेशा ही न्यू मेडिसिन के साथ और न्यू मेडिसिन के साथ जानकारी लेकर के हाजिर होती रहूंगी। यदि आपको किसी खास मेडिसिन के बारे में कोई जानकारी चाहिए तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में सजेस्ट कर सकते हैं, जिसके साथ मैं उस मेडिसिन के बारे में आपको डिटेल नॉलेज दे सकूं। Thank you friends.